हेलो दोस्तों, आज मैं आपको इस plant के बारे में बताऊंगी फ्रेंड। इसका नाम है cockscomb या फिर इसे celosia भी कहते हैं या मुर्गा कलगी भी कहते हैं। इसे मुर्गा कलगी इसलिए कहते हैं फ्रेंड क्योंकि ये जो मुर्गे के सर के ऊपर जो इस तरीके से रहता है ना, वैसे ही दिखता है, इसलिए इसे मुर्गा कलगी भी कहते हैं। आज मेरा वीडियो इसके सीड के ऊपर है कि हम इसकी सीड को किस तरीके से कलेक्ट करें। ये बहुत ही कम देखभाल में चलने वाला होता है फ्रेंड। अगर आप इसके सीड या फिर इसका एक पौधा ला के लगाते हैं तो आपको दोबारा लगाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि इसके सीड इस तरीके से यहाँ पे बनते हैं फ्रेंड। और इतने सारे सीड बनते हैं, मैं आपको दिखाऊंगी इस तरीके से फ्रेंड। ये ब्लैक ब्लैक से जो है इसके सीड है और अगर हम पॉट में इस तरीके से डाल देते हैं फ्रेंड तो वहीं पे ग्रोथ स्टार्ट हो जाती है। जैसे कि अगर बारिश के टाइम पे भी ये सीड कहीं पे भी रहेगा तो जैसे जैसे बारिश का पानी गिरता है किसी भी पॉट में इसकी ग्रोथ होती रहती है। तो यानी कि हम जब एक बार इसको लगाते हैं तो हमें दोबारा लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ये सीड अपने आप जर्मिनेट हो जाते हैं और बहुत ज़्यादा इसकी care भी नहीं होती है फ्रेंड। तो इस पौधे को आप भी ज़रूर लगाएं और इसके सीड से आप ढेरों सीड बना सकते हैं और दूसरों को गिफ्ट भी कर सकते हैं। इसकी बहुत ज़्यादा देखभाल नहीं करनी पड़ती है फ्रेंड, सिर्फ पानी का ध्यान देना पड़ता है। ओवर वाटरिंग और अंडर वाटरिंग से इसे बचाना होता है। जैसे हम दूसरे पौधों की care करते हैं वैसे ही करना है और बहुत ज़्यादा तेज़ धूप में भी रखने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप रखते भी हैं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इसका पौधा अगर एक बार ग्रो हो जाता है और इसके फूल जब आ जाते हैं तो करीब तीन महीने इसके flower इसी तरीके से खिले हुए रहते हैं और उसके बाद धीरे धीरे इस तरीके से सूखने लगते हैं और सूखने के बाद यहाँ पे इसके सीड्स आते हैं फ्रेंड। तो इस तरीके से इसकी care कर लें आप, थोड़ी बहुत सी care करें, कम देखभाल में चलने वाला बहुत ही सुंदर दिखता है। जब ये बहुत ज़्यादा यानी flowering में रहता है, अभी तो ये मुरझा रहा है फ्रेंड, इसीलिए ऐसा लग रहा है। और इसके सीड से आप ढेरों पौधे आसानी से उगा सकते हैं। फिर ठीक है दोस्तों, अल्लाह हाफिज़, मिलती हूँ इंशाअल्लाह अपनी अगली वीडियो में।